एक हजार चतुर्युग का दिन, इतनी ही रात्रि और तीस दिन रात का महीना, बारह महीने का एक वर्ष और सौ वर्ष की ब्रह्मा जी की आयु और ब्रह्मा जी की मृत्यु होगी। फिर इसी प्रकार इससे सात गुना विष्णु जी की आयु, विष्णु जी की भी मृत्यु होगी। फिर विष्णु जी से सात गुना फिर शंकर जी की आयु, शिव जी की आयु और उसकी भी मृत्यु होगी। ऐसे जो शिव जी मरेंगे उसमें उनचास बार ब्रह्मा मर चुके होंगे और वर्तमान की जो आत्मा ब्रह्मा जी की है वो अन्य योनियों में चली जाएगी अपने कर्म आधार पर, और उसमें सात विष्णु मर चुके होंगे, उनकी भी अन्य योनियों में आत्मा चली जाएगी। और नए अच्छी आत्माओं में से नए ब्रह्मा और विष्णु ये काल अपनी पत्नी दुर्गा से उत्पन्न करके और उनको युवा रखता है, तैयार रखता है कंपनी में, इनके मरते ही उनको रख देता है। और फिर उनचास यानी उनचास बार विष्णु की मृत्यु के बाद एक तमोगुण शिव की मृत्यु होगी, काल के पुत्र शिव की मृत्यु होगी। और उस ऐसे सत्तर हजार बार शिव की मृत्यु के उपरांत एक ब्रह्मांड का विनाश होगा और इस पुरुष यानी इनके पिता इस काल रूपी ब्रह्म की मृत्यु होगी।